हेलो दोस्तों, welcome back to my channel in cooking with Rekha Pahariya. आज मैं आपके लिए बहुत ही शानदार रेसिपी लेकर आई हूँ, जिसका नाम सुनते आपके मुंह में पानी आ जाएगा। इस रेसिपी का नाम है शाही पनीर। तो आइए अब इसे बनाना स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर मैंने ली है चार मीडियम साइज़ की प्याज, 10 से 15 lahsun ki kaliyan, दो हरी मिर्च, एक इंच अदरक का टुकड़ा, दो मीडियम साइज़ की टमाटर, 10 से 15 काजू। खड़े मसाला मैंने यहाँ पर लिया है दो हरी इलायची, सात आठ kali mirch, दो से तीन लौंग, एक तेज़पान का पत्ता, एक दालचीनी का टुकड़ा। यहाँ पर मैंने लिया है एक टेबलस्पून फ्रेश दूध की मलाई, एक चौथाई कटोरी फ्रेश दही। यहाँ पर मैंने लिया है डेढ़ सौ ग्राम पनीर। ये होममेड पनीर है, इसे मैंने घर पर बनाया है, जिसकी रेसिपी मैं पिछले वीडियो में अपलोड कर चुकी हूँ। अगर आप पनीर की क्वांटिटी ज़्यादा लेते हैं तो आपको बाकी Ingredients की क्वांटिटी भी बढ़ानी होगी। आप देख सकते हैं हमारा पनीर कितना अच्छा बना है। ये होममेड पनीर है। हमें यहाँ पर तीन तरह का पेस्ट रेडी करना होगा। एक पेस्ट प्याज और काजू का, दूसरा लहसुन, हरी मिर्च और अदरक का, और तीसरा टमाटर का। हमें तीन अलग-अलग पेस्ट रेडी करने होंगे। मैंने यहाँ पर एक कढ़ाई गर्म होने के लिए रख दी है। उसके अंदर मैंने एक से डेढ़ बड़ा चम्मच Oil डाल दिया है। अब सबसे पहले मैं इसके अंदर डालूंगी ये खड़े मसाले। इसे हल्का सा फ्राई होने देंगे। इसके साथ ही मैं इसमें डालूंगी ये चार से पाँच काजू, थोड़ा सा jeera, ये हाफ टेबल स्पून है। अब इसे हल्का सा तड़कने देंगे। ध्यान रखिए इस स्टेज पर आपको गैस की फ्लेम लो करना है, अदरवाइज़ हमारे काजू जो है वो जल जाएंगे। काजू बहुत जल्दी जलते हैं। अब मैं इसके अंदर डाल दूंगी ये प्याज और काजू का पेस्ट। अब हम इसे भी अच्छे से हिलाएंगे और हल्का सा फ्राई होने देंगे जब तक कि ये हल्का सा गोल्डन ना हो जाए। लगभग एक से दो मिनट तक इसे पकाएंगे। इसे बीच बीच में चलाते भी रहेंगे। अब मैं इसके अंदर डालूंगी ये हरी मिर्च, लहसुन और अदरक का पेस्ट। इसे भी हमें लगभग एक से दो मिनट तक पकाना है medium फ्लेम पर। बीच बीच में चलाते रहना है ताकि ये नीचे चिपके ना। देखिए इसके अंदर से Oil सेपरेट होने लगा है। अब इसके अंदर डाल दूंगी मैं ये टमाटर का प्योरे। अब इसे भी हमें लगभग दो से तीन मिनट तक पकाना है जब तक कि Oil सेपरेट ना हो जाए, Oil सरफेस पर ना दिखाई देने लगे।
अब दो मिनट हम ढक्कन लगाकर इसे पकाएँगे। तब तक हम ये सूखे मसाले देख लेते हैं। यहाँ पर मैंने लिया है एक table spoon red chilli powder, one fourth spoon हल्दी पाउडर, वन टेबल स्पून नमक, वन टेबल स्पून धनिया पाउडर। देखिए हमारा ऑयल सरफेस पर आ चुका है। अब हम ये सारे सूखे मसाले इसके अंदर डाल देंगे। अब इसके अंदर हम थोड़ा सा पानी भी ऐड करेंगे। इसे भी लगभग दो से तीन मिनट तक पकने देंगे, जब तक कि हमारा ऑयल सेपरेट ना हो जाए। देखिए हमारा ऑयल सेपरेट हो चुका है। अब इसके अंदर डाल रही हूँ मैं ये फ्रेश दूध की मलाई। ये मैंने रूम टेम्परेचर पर ली है। आप इसकी जगह कुकिंग क्रीम का यूज़ भी कर सकते हैं, लेकिन मैं आपको फ्रेश दूध की मलाई ही प्रेफर करूँगी। अब हम इसे भी लगभग एक मिनट तक पकाएंगे। देखिए हमारी मलाई पक चुकी है, हमारा ऑयल वापस सेपरेट होने लगा है। अब हम इसके अंदर डालेंगे फ्रेश दही। ये भी मैंने रूम टेम्परेचर पर लिया है। इस स्टेज पर आप गैस का फ्लेम बिल्कुल लो कर दें जब आप दही ऐड कर रहे हैं, अदरवाइज़ हमारी ग्रेवी जो है वो फट जाएगी। जब भी आप मसाले में दूध या दही ऐड करें, गैस का फ्लेम बिल्कुल लो कर दें। अब इसे भी हम लगभग एक से दो मिनट तक खुला पकाएंगे। पकने की पहचान ये होती है कि हमारा ऑयल जो है वो सरफेस पर दिखाई देने लगता है। ये देखिए हमारा ऑयल सरफेस पर दिखाई देने लगा है। अब इसके अंदर डाल दूंगी मैं ये पनीर, जिसके मैंने छोटे-छोटे पीसेस में कट करके रखा हुआ है। अब हम इसे भी अच्छे से हिलाएंगे। ये देखिए मैंने इसे अच्छे से हिला लिया है। अब मैं इसमें ऐड कर रही हूँ ये एक ग्लास पानी। आप चाहें तो इसमें पौन ग्लास पानी भी ऐड कर सकती हैं। अब हम इसका ढक्कन लगा देंगे और इसे लगभग 10 से 15 मिनट तक हाई फ्लेम पर पकने देंगे। देखिए इसे पकते हुए पाँच मिनट हो चुके हैं। अब हम इसे चेक कर लेते हैं।
अब हम इसका ढक्कन लगाकर वापस इसे 10 मिनट तक और पकने देंगे। ये देखिए, इसे 10 मिनट हो चुके हैं। इस स्टेज पर अब हम इसमें ऐड करेंगे ये कसूरी मेथी। कसूरी मेथी से पनीर वाली सब्जियों का टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। अब हम इसे अच्छे से हिला लेंगे और इसे लगभग लगभग पाँच मिनट तक हाई फ्लेम पर पकने देंगे। देखिए, पाँच मिनट हो चुके हैं। हमारा शाही पनीर पहले से काफ़ी गाढ़ा हो चुका है। अब ये पूरी तरह से रेडी है। आप देख सकते हैं हमारा पनीर पहले से काफ़ी फूल गया है, साइज़ काफ़ी बड़ी हो गई है। ये देखिए, मैंने इसे सर्विंग बाउल में सर्व कर लिया है। आप देख सकते हैं ये कितना डिलीशियस लग रहा है। आप मेरी इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें। आपको मेरी ये रेसिपी कैसी लगी कमेंट बॉक्स में मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं और आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सबसे पहले आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल भी ना भूलें ताकि अगले वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। आप मेरी इस रेसिपी को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर ज़रूर करें। Thank you.